हेलो दोस्तों कैसे हूँ सबसे पहले आप सभी को दिवाली की हर्दिक सुभकाम ना यह दीवाली आप लोगों के जिवन में नहीं रोशनी, खुसी, और दोस्तों नहीं उम्मीद लेके आए, आप सभी को जै सिरी राम, जै वजरंग बली दोस्तो आज हम जिस प्रोजेक्ट के बारे में बात करेंगे यह एक affordable segment का प्रोजेक्ट है यहाँ पर अगर हम starting price की बात करें तो आपका 20 लाग रुपे से शुरू हो जाएगा तो दोस्तो आप लोग यह बिल्कुल आखिर तक वीडियो देखेगा बाकी जो भाई चैनल पर नए आए है वो चैनल को subscribe कर लिजे क्योंकि दोस्तो जब आप चैनल subscribe कर लेते हो तो उसके बाद जो भी नई notification आती है या कोई अच्छे deal आती है तो वो जब भी में वीडियो upload करूँआ तो आप लोगों को मिलती रहेगी बाकी मैं हूँ आपका दोस्त अरजिन खटाना आप देख रहे हैं अपना फैवरेट चैनल इन्वेस्टर सब चलिए दोस्तो एक बार अंदर चलते हैं और society देख लेते हैं यह मैं entrance है society की आप सामने देख सकते हैं एक जीवन के नाम से society है दोस्तो इस society के अंदर अगर हम बात करते हैं तो आपको 1BHK, 2BHK और 3BHK अपार्टमेंट मिल जाते हैं इसके अंदर आपको कुछ option 4BHK के अंदर भी मिल जाएंगे वो किस तरह से हैं सारी चीज़े मैं आपको बजाता हूँ यह दोस्तो जैसे हम society के अंदर एंटर करेंगे तो आपको एक खुबशुरत सा park area मिल जाएगा आप लोग देख सकते हैं दोस्तो अगर हम बात करें location की तो राजनगर extension के अंदर यह society बनी हुई है यहां से दोस्तो मेरे टाप का काफी पास पढ़ता है अगर हम बात करें rapid matter की तो वो भी यहां से society से काफी पास में पढ़ती है मुस्किल से आप मान के चलिए हो 800-900 मिटर के आसपास आप कह सकते हैं यानि एक किलोमेटर के अंदर अंदर आपको यहां पे वीजनल मैटर मिल जाती है दोस्तो अगर बात करें गाज़ाबाद बसड़ा की वो भी पास में ही है अगर मैटर स्टेशन की बात करें तो आपका राजनगर extension से सला मैटर स्टेशन पास में पढ़ता है दूसरा गाज़ाबाद बसड़ा भी आप मुस्किल से मान के चलिए 5-6 किलोमेटर की रेंज में आ जाता है दोस्तों यह पूरी सोसाइटी है कुछ इस तरह से यह आपको दिखाई देगी यहाँ पे वाटर बोडी बनाई हुई है आप लोग देख सकते एक बार कि किस तरह से सारी की सारी चीज़े आपको मिलती है दोस्तों अगर हम बात करें टोटल लैंड एरिया की तो य प्लस थर्टीन फ्लोर किये सोसाइटी बनी हुई है इसके अलावा एक बेस्मेंट आपको नीचे देखने को मिल जाएगा दोस्तों अगर नंबर हो फ्लैट की में बात करता हूं तो लग बग 412 फ्लैट इस सोसाइटी के अंदर बने हुए है चलिए अब एक बार अंदर च चलिए दोस्तों एक बार आगे बढ़ते हैं वन बीच के इसमें आपको 637 स्क्वार फिट में मिलेगा टू बीच के 808 और थ्री बेच के 1089 स्क्वार फिट में मिलेगा जो भी हम एक बार सेंपल रेखते हैं इसमें ड्रोइंग डाइनिंग आपका साढ़े दस बाई सवा सो आएगा अफोडेवल सेग्मेंट की सोसाइटी है दोस्तों फिर भी आपको चीज अच्छी मिलती है यह आप देख सकते हैं पहला बैट्रूम आपको 10 बाई साढ़े 10 के साइज का मिलेगा जिसके अंदर वोड्रोब आपकी अंदर है तो रूम का साइज आपका खराब नही होता है यह आप देख सकते हैं जो आपका 11 बाई 12 के साइज का है दोस्तों इसमें भी सामने वोड्रोब का स्वेस दिया हुआ है अलग से यह आप सामने देख सकते हैं इसके अंदर ही इसमें आपको एक अटेच वोस्रूम मिल जाएगा वोड्रोब काफी अच्छी बनी हु तो यहां पर आपका 3-3 बैड्रोम है और यह आपका कोमन वोस्रूम जो आप होल से भी कनेक्ट कर सकते हैं और अपने रूम के साथ भी यह दोस्तों आपका 3-3 2-3 के मिलेंगे और 30 बेपाई 12 के साइज का मिल जाएगा इसमें वोड्रोब का स्वेस अंदर दिया हुआ है त इसका प्राइस भी काफी अच्छ है वह मैं आपको आगे चल के वीडियो में बताता हूं तो आप वीडियो में बने रही है और इसके लावा दोस्तों अभी मैं आपको एक बार टूबी एच का सैंपल फ्रैट भी दिखाता हूं जो आठ सौट स्कॉर फिट में बनावा है यह आप सामने देख सकते हैं इसमें ड्रूइंग डाइनिंग आपका दस बाई पंद्रा के साइज काएगा अगर कीचन की बात करें तो सामने आपकी कीचन आ जाती है छे बाई सवानों के साइज की इसके साथ में आपकी एक अटैच बालकनी आपको मिल जाएगी यहाँ पे द यह आप इस रूम के साथ में एकसेस कर सकते हैं और होल से भी एकसेस कर सकते हैं यह आपका सेकिंड बैड्रूम दस बाई 11 के साइज का इसमें सामने वोड्रोब दी हुई है दोस्तों जो आपकी एक तरह से यह कहिए कि दिवार के अंदर है तो रूम साइज आपका खराब नहीं होगा इधर आपकी बालकनी और इसके साथ में यह अटेच वोस्रूम आपको मिल जाता है चलिए दोस्तों अब हमें एक बार आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बन भी एचके का सेंपल दिखाता हूं यह बन भी एचके 637 स्क्वार फिट में बनावा है ड्रोइंग की अगर हम बात करते हैं तो दस वाई साधे चोदा का आपका ड्रोइंग एरिया जाता है सामने आपको कीचन मिल जाएगा च्वाई सवानों के साइज का जो टूब एचके में था वही सेम साइज मिलता है अटेच बालकनी साथ में दोस्तों यह फ्लैट भी फिनिश नहीं हु दोस्तों अभी मैं आपको एक सेंपल दिखाता हूं काफी अच्छा साइज है 1660 स्क्वार फिट में और इसका रेट भी काफी अच्छा है यह साट लाग रुपे से स्टार्ट हो जाता है यहाँ पर हम ड्रोइंग एरिया की बात करते हैं तो दोस्तों इस तूब दो टूब सवानों के साइज का कीचन है इसके अंदर अभी दोबरा में आपको दिखाता हूं यह आपका बैडरूम है दोस्तों एक बैडरूम हो वही आपका जैसे की आपके टूब एच के में था दस भाई साड़े दस का आपको मिल जाएगा यह आपका कोमन वोस्रूम है और यह आगे बढ़ते हैं यह देखे होल एरिया है दस भाई पंद्रा का यहां पर कीचन है जो मैंने आपको बताई लगबग बारावाई सवानों की है और इधर हम कीचन के दूसरी साइड जाते है तो दोस्तों आपको डाइनिंग एरिया मिल जाएगा यह भी दस भाई पंद्रा तो आप देख सकते हैं सोसाइटी बिलकुल रेडी है उसी अपलाई कर दिया गया सो सकते हैं एक महींने में दो महींने के इंदर इसका ऐसी आजायेगा तो आप कह सकते हैं कि एक या दो महींने में डिल टु मूइन twenties अस्यों सब्सु это को मिल जाएगी तो अगर आप लो दोस्तों, अगर हम बात करते है 2BHK की, तो यह 3.5.5 रुपे से स्टार्ट हो जाएगा, 31.25.000 रुपे तक जाएगा, इसके लावा अगर 3BHK, 1089 की बात करते हैं, तो यह लगबग 45.0 रुपे का आपको पड़ेगा, दोस्तों, अगर हम बात करें 4BHK की, तो यह 2BHK का तो उपन में आपको डेड़ लाग रुपे देना है, कवर्ड में आपको तीन लाग रुपे देना है, इसके लावा दोस्तों आपके इलेक्रिफिकेशन के 20,000 रुपे 1BHK के लिए है, 30,000 रुपे 2BHK के लिए है, तो इस तरह से आपके चार्जिस जाएंगे, अगर आपको आपके जो प्रजेशन टाइम पे है, वो 5% और जाएगा, तो दोस्तों हम लोग साइट विजिट कर चुके है, सैंपल फ्लैट वगरा देख चुके है, प्राइस भी मैंने आप लोगों को बता दिये, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताईए, आपको सोसाइटी कैसी ल लोगें, तो आपको ने नोटिफिकर्स मिलते रहेंगे, एक बार फिर्ट से आप सभी को, आपको और आपके परिवार को, दिवाली की हर्दिक सुनकामने, जै श्रीराम, जै हिन दोस्तों.